तो कैसे हैं आप सब? तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को विनोबा भावे विश्वविद्यालय में आप सभी बच्चे पढ़ रहे हैं और आप सभी बच्चों का सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू, देखिए एसी का पेपर अगर आपने हिंदी रखा हुआ है तो दोनों का देखिए सिलेबस लगभग सेम ही है, कुछ सिलेबस परिवर्तन नहीं है। अभी अगर आप वर्तमान में सेमेस्टर वन में रख रहे हैं, सेमेस्टर वन अगर आपने हिंदी रखा हुआ है तो सेमेस्टर टू में आपको इंग्लिश पढ़ना पड़ेगा, तो बस वही चीज़ है यहाँ पर। तो अगर आप सभी बच्चे का सेमेस्टर वन या सेमेस्टर टू में जिसमें में पढ़ रहे हैं तो आप सभी बच्चों को ये पेपर एसी का जो सिलेबस है कंप्लीट हमारे चैनल पे, वो आज का पहला क्लास है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आए एसी का तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, चैनल पर अगर नहीं हुआ है तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल आइकन पर क्लिक करिएगा ताकि इसी प्रकार पल पल की हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा Telegram परिवार और फेसबुक परिवार मिलेगा, जहां आप मुझसे जुड़ना चाहें तो वहां पर जुड़ सकते हैं। ठीक है, देखिए और क्या है पहला सवाल आपसे बच्चों पेपर में पूछा हुआ है कि आ, आपका लेखन कौशल का अर्थ समझाइए, यानी अगर आपको पेपर पूछा जाए कि लेखन कौशल होता क्या है तो दोनों का अर्थ देखिए क्या हो जाएगा, एक ही हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम जानने की कोशिश करते हैं कि लेखन कौशल होता क्या है असली में। ठीक है, देखिए पहला क्या बोला गया कि भाषा विशेष में, यानी कोई भी भाषा अगर हम इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें क्या किया जाता है, कुछ स्पेशल यहाँ पे कह सकते हैं जो भी स्वीकृत हमारे पास लिपि जो होती है उन प्रतीकों के माध्यम से, यानी उन चिन्हों के माध्यम से क्या करते हैं हम अपने मन के विचार और जो भाव हमारे हैं उनको अंकित करने की जो कुशलता होती है वही हमारे पास क्या कहलाती है, लेखन कौशल कहलाती है। यानी अगर कहा जाए यहाँ पर अधिकांश जो होती है सभी भाषाओं की अपनी अपनी क्या होती है, लिपि अवस्था होती है। कहा जैसे आप आपके हर भाषा की अलग लिपि, हिंदी की देवनागरी है, इंग्लिश का रोमन है, ठीक है, पंजाबी का गुरुमुखी शायद, तो इन सभी का क्या होता है लिखने का अलग अलग क्या कहते हैं लिपि, लिपि मतलब डिजाइन जिसे आप कह सकते हैं या फिर कह सकते हैं जिस प्रकार लिखा जाता है। तो इन लिपि प्रतीकों को वही समझ सकते हैं जिन्हें उस भाषा लिपि व्यवस्था ज्ञान हो, यानी हर तो हर व्यक्ति तो उस चीज को नहीं पढ़ सकता, जिसे उस चीज का ज्ञान होगा, उस भाषा ज्ञान होगा वही पढ़ सकता है। इसलिए कहा गया, इससे यह आशय है कि लेखक द्वारा जो भी लिपिबद्ध विचार और भावों को वे ही पढ़ और समझ सकते हैं जिन्हें उस भाषा तथा उस लिपि व्यवस्था के अच्छे ज्ञान हो। देखिए अगर कोई भी भाषा लिखा हुआ है तो उसे पढ़ने वाले, जैसे अगर हिंदी भाषा की बात की तो हिंदी वो भाषा है जो मुख्यतः सभी लोगों को आती है, तो इस प्रकार हिंदी भाषा की जो लिपि है, देवनागरी लिपि है, वो लगभग हर बच्चे को आती है, तो इसलिए उस भाषा का आपको ज्ञान भी होना चाहिए, आप उसे पढ़ सकते हो, समझ सकते हैं। तो यहाँ से स्पष्ट ये हो जाता है हमारे पास क्या कि जो लेखन है हमारे पास है कि लेखन जो हमारी लिपि है प्रतीकों के माध्यम से हम अपने विचार तथा भावों की जो हमारी अभिव्यक्ति है उसका क्या होता है, एक साधन होता है, उसका एक जरिया है। इस केवल नियमों की रचना अथवा कह सकते हैं जो शब्दों का हमारे पास अनुलेखन को लेखन तो नहीं कह सकते हैं। लेखन व्यवस्था के विभिन्न विभिन्न घटकों से परिचित होना तथा लिपि प्रतीकों के माध्यम से विचारों की जो अभिव्यक्ति करना लेखन के आवश्यक अंग है। यानी अगर आपसे पूछा जाए तो लेखन के क्या क्या अंग हो सकते हैं, तो लिपि है, प्रतीक है, ये सब इसके पार्ट हो सकते हैं। यही कारण है कि एक चित्रकार, पेंटर और टंकित, यानी यहाँ टंकित मेरे हिसाब से अंकित होना चाहिए था, अंकित करने वाले को लेखक का ज्ञाता नहीं मान सकता। लेखन कुशलता के लिए भाषा विशेष तथा उसकी लिपि व्यवस्था का पर्याप्त जानकारी होना चाहिए। ये यहाँ पर कुछ कंडीशन बताए गए हैं। तो अगर आपको पूछे लेखन कौशल का अर्थ समझाइए तो आप आराम से इस क्वेश्चन उतार के यहाँ से तक लिख के समझाइएगा। अगला सवाल आपसे बच्चों से पूछा हुआ है कि लेखन कौशल का महत्व बताइए। आप बताइए लेखन कौशल का महत्व हमसे पूछा गया है, क्या क्या लिख सकते हैं हम लोग, जितना हो सके देखिए बना के लिखने की कोशिश करिए पेपर में ऐसा। देखिए क्या बोला हुआ है कि भाषा शिक्षण में, यानी विशेषकर अन्य भाषा शिक्षण में लेखन कौशल का जो होता है विशेष महत्व, यानी कहा जाए तो भाषा शिक्षण में लेखन कौशल का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेखन कौशल के महत्व का जो अनुमान है वो हम कुछ आधार में कुछ हम लोग तथ्य दिए हैं, यानी कुछ फैक्ट्स बताए गए हैं जिसके आधार पर आप यहाँ पर से समझने की कोशिश करिएगा। जैसे पहला यहाँ पर हमारा तथ्य यानी जो पॉइंट बताया गया कि भाषा के लिपिबद्ध प्रतीकों का मानव सभ्यता के विकास में विशेष योगदान रहा। अगर हम बात करें हमारे मानव सभ्यता में तो वह भाषा का एक लिपिबद्ध, लिपिबद्ध मतलब यहाँ पर एक क्रम के उसमें लिपि का लिखना, इसके थ्रू ही क्या हुआ हमारा विशेष रूप में योगदान रहा है। इसके माध्यम से ही मानव जाति की जो मान्यताएं हैं लिखित सामग्री रूप में सुरक्षित रहती है और क्रमशः एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को संक्रमित होती है। यानी कहा जाए देखिए अगर हम एक प्रकार की चिन्हों का इस्तेमाल करेंगे जिससे हम तो पढ़ेंगे पढ़ेंगे, हमारे आने वाले जो जनरेशन रहेंगे उनको भी ऐसे समझने में क्या पड़ेगा, आसानी पड़ेगा। मानव अपने पूर्वजों के जीवन, उनके आदर्शों तथा जीवन मूल्यों से क्या करता है, लिपिबद्ध सामग्री के माध्यम से ही भली भांति परिचित होता है। यानी जो हम मानव जो है हम अपने पूर्वज के जो भी हमारे जीवन काल इस पर बीता उनके आदर्श पे काम करने काम करते हैं, उनके जीवन में सीखने करते हैं और इसी प्रकार हम लोग भली भांति परिचित होकर अपना जीवन गुजारा करते हैं। उनके विकास की जो दशाएं हैं या कैसे दिशाएं जो है उसके द्वारा ही क्या होती है, प्रशस्त होती है। अगर बात किया जाए मानव का जो विकास हो जीवन में वो हमारे द्वारा किए कार्यों के द्वारा हमारे आगे का लाइफ यहाँ पर बताया जा रहा है। अगला पॉइंट यहाँ पर लिख सकते हैं आप लोग कि अन्य भाषा में लेखन कौशल के विकास द्वारा अन्य भाषा यहाँ पर यह कह सकते हैं जो जन समुदाय के साथ विचारों का आदान प्रदान संभव होता है। यानी भाषा में अगर लेखन कौशल अगर आपका अच्छा है या फिर विकास रहेगा तो हम लोग क्या कर सकते हैं, अच्छे लेवल पे कह सकते हैं ग्रुप बहुत सारे कम्युनिटीज को उनसे हम लोग कॉन्टेक्ट कर सकते हैं या फिर अच्छे से बात व्यवहार यहाँ पर कर सकते हैं। इससे माध्यम है कि वो व्यापक क्षेत्र में यहाँ पर, तो इससे माध्यम से हमारे पास यह व्यापक क्षेत्र में क्या होता है, अपने जो विचार हो गए व्यापक मतलब बड़े पैमाने पर कर सकते हैं, भावों को संप्रेषित करने में क्या है ये हमारे पास समर्थ होता है। लेखन के अभाव में जो हमारे पास विचार रहती है उसकी जो अभिव्यक्ति होती है वो यहाँ पर संभव नहीं हो पाती है। अब अगला पॉइंट लिख सकते हैं आप लोग कि लेखन कौशल के माध्यम से छात्र का जो ज्ञान रहता है उसका क्षेत्र, यानी अगर कहा जाए छात्र का जो ज्ञान रहता है वो बड़े पैमाने पे तो बढ़ता ही बढ़ता है, यानी विस्तृत हो ही जाता है। वह विविध प्रकार की सामग्री एवं विविध विषयों के संबंध न केवल लेखन के आधार पर जानकारी प्राप्त करता है बल्कि उसके भाव तथा विचारों को लिपिबद्ध करने की योग्यता जो है वो साथ में अर्जित करता है। यानी बात किया जाए भाषा को लिए देखिए जितने कह सकते हैं हमारे पास लेखन में बहुत सारे देखिए हमें सामग्री लगती है, विभिन्न विषयों का हमें ज्ञान होना चाहिए। इससे हमारा कह सकते हैं जो आध्यात्मिक ज्ञान तो बढ़ता ही बढ़ता है, साथ साथ हम लोगों के भाव विचार इनको भी लिपिबद्ध करने में क्या कहते हैं अपना योगदान जो करते हैं वो अर्जित करते हैं। ज्ञानात्मक तथा जो हमारे पास भावात्मक सामग्री का गहन अध्ययन तथा तत्संबंधी जो विचार की स्थायी अभिव्यक्ति कुशलता लेखन के माध्यम से क्या हो पाती संभव होती है। यानी बोला जाए कि लेखन का अगर कह सकते हैं हमारे पास संभव कब होता है, जब हमारे पास ज्ञानात्मक और भावात्मक सामग्री का गहन अध्ययन हम लोग करते हैं तो ही ये संभव हो पाता है। अगला पॉइंट आप लोग लिखिएगा यहाँ पर कि मातृभाषा तथा अन्य भाषा में लेखन कौशल का जो विकास होता है वो भाव प्रकाशन के स्थायी एवं व्यापक रूप में अधिकार प्राप्त करने का साधन होता है। यानी बात किया जाए हमारी मातृभाषा, यानी जो वो भाषा जो अपने कह सकते हैं घर परिवार में माता पिता सीखते हैं उसको मातृभाषा में रख सकते हैं, और अन्य भाषा के लेखन कौशल का जो विकास होता है वो भाव प्रकाशन से ही हो पाता है, स्थायी रूप से होता है, व्यापक रूप से हो सकता है। लेखन जो है भाव प्रकाशन का व्यापक एवं शक्तिशाली माने, यानी बोला जाए लेखन जो होता है वो भाव प्रकाशन का क्या होता है, एक व्यापक बड़े पैमाने पे और शक्तिशाली माध्यम तथा भाषा सीखने का जो कह सकते हैं चरम जो है वो सोपान के रूप में कार्य करता है। अगला पॉइंट यहाँ बताया हुआ है कि इस कुशलता के विकास द्वारा ही क्या होता है, अन्य भाषाओं के छात्रों को अपने भाव तथा विचारों की अभिव्यक्ति का एक सबल साधन उपलब्ध हो पाता है। वह जीवन की अन्य अनिवार्य आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए तथा मनोरंजन के उद्देश्य से लेखन कौशल का उपयोग कर सकता है। यानी बोला जाए अगर कोई भी छात्र या फिर अपने जीवन की जितनी भी अनिवार्य आवश्यकताएं हैं, ठीक है, उनकी पूर्ति के लिए और साथ ही साथ अपने जीवन में मनोरंजन के उद्देश्य से लेखन कौशल का उपयोग करके यह सब हो सकता है हमारे पास। लेखन पर अधिकार प्राप्त करने में छात्र न केवल आत्मविश्वास का भाव उत्पन्न होता है बल्कि उसकी जो रचनात्मक कुशलता का भाव भी क्या होता है, जागृत होता है। यानी अगर बात किया जाए तो लेखन के आधार पर क्या होता है, लेखन से छात्र का तो जो आत्मविश्वास बढ़ेगा ही बढ़ेगा, साथ ही साथ उसकी जो रचनात्मक और कुशलतात्मक जो विचार होते हैं या भाव जो होते हैं वो जागृत होता है। भाषाई उपलब्धि का यह चेतना आगे चलकर कह सकते हैं ज्ञान विज्ञान की विभिन्न दिशाओं में प्रेरणा का स्रोत बनता है। यानी अगर बात किया जाए हमारे पास भाषा उपलब्धि के साथ साथ ये तो क्या करेगा, हमारे पास जो ज्ञान विज्ञान की विभिन्न जो दिशाएं उनमें हमें क्या करेगा, ये प्रेरणा के रूप में काम देता है। अगला सवाल आपसे बच्चों पेपर पूछा जाएगा यहाँ पर, तो अगले सवाल देखिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। दो सवाल मैंने आपसे बच्चों को आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग कंप्लीट करा दिया। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर और लाइक करने का मत करिएगा। जितना हो सके अपने दोस्तों को चैनल पर जोड़ दीजिएगा ताकि आपके जो भी पेपर है, एईसी का पेपर, वीएससी का पेपर, सेक पेपर, वो सारा का सारा आपको चैनल पर वीडियो अपलोड मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।